हेलो फ्रेंज स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल प्रतिभाय जूकेशन में दोस्तों अब तक हम लोगों ने मैं भी प्रेविश यह कुर्शंस के 42 में प्रेक्टिस से तक को कर लिया है इस वीडियो में हम सुरू करने जा रहे हैं 43 में भी प्रेविश यह कुर्शंस जो 1999 में पुछे कैंके कुर्श्चंस हैं तो चलिए हर दिन की भाति आज भी बिना समय गऻाच शूरू करते हैं आज का ये प्रैक्टिच अरक्टि से दूरड़ा स्थापित है तो स्वामी देशानान सरसथी ने 8 समाज के स्थापने की ऐटहरज़़ सरौ नंदनी के लेखा कहती है जो नोबल है दुर्गेश नंदनी इनके लेखा कहा बंकिम चंद चटर जी इसका एंसर डी होगा नेक्स्ट कुश्चन है कुश्चन नंबर थरी यानि तीन का रहाए कि 1921 का मोपला विद्रोह की इसका साखा था यह खिलापत अंदुलन का साखा था दक्षिन मालावार केरल में 1921 में हुए मोपला विद्रोह के दुगो कारण था मोपलाओ पर जमिनदारों का अत्याचार और दूसरा कारण था अंग्रेजी सरकार की खिलापत विद्रोधी नीतिया 1911 में मोपला विद्रोह ता खिलापत आंदोलन जो है एक दूसरे से मिस्रित हो गए थे तो कह सकते हैं कि खिलापत आंदोलन कही एक साका था मोपला विद्रोह नेक्स्ट कुष्चन है कुष्चन नमबर 4 कुष्चन नमबर 4 कह रहा है कि हो विद्रोह हुआ था था अठारेसोबिश से किस में हो भी दो कब हुआ था अठारेसोबिश में छोटजच नाटम पसके दिमतर में था Loka ने अठारेसोबिश से किस के दौरान विद्रो किया था यह विद्रो उन्हें अपने राजा जगनाद सिंग और कॉंपनी सरकार के विद्ध किया था ठीक है मित्रो तो इसका एंसर सी है अठारसो बीसी किस में नेक्स्ट कुस्चन है कुस्चन नंबर फाइब कुस्चन नंबर फाइब कह रहा है कि महात्मा गांधी तथा उनके सहयोग क्योंकि उन तो एकस्ट का औम्हस्ट घथा पीद्रो पूर्वी तथा परस्चमी संजुक प्रांत उत्रिव प्षा्मी भीार में द्याने द्यान रखना है पूर्वी तथा पश्मी संजूक प्राम्त और उत्री तथा पश्मी बिहार में चरम सिमा पर रहा था पटना में सचिवाले गोली कांट जो 11 अगस्त 1912 के बाद दो दिनों तक कोई कानून विवस्था नहीं रही थी नव अगस्त को गांधी जी को पकड़ा गया था और अन्यताओ को गांधी जी को आगाखा के आगाखा पेलिस में रखा गया था तो 15 अगस्त को पटना के आसपस संचार साधनों को नश्ट कर रही भीर पर आकास से मुशीन से गोली चलाने का भी आदेश था Next Question है Question No.6 Question No.6 कह रहा है कि 6 जिलाई 1912 को बर्धा में महात्मा गंधी ने कॉंग्रेस की कारकारनी समीती में भारत छोरो आंदोलन की चर्चा की तब समीती के अध्यक्स थे तो उस समय किसमीती के अध्यक्स थे अभूल कलाम आ जात गांधी जी ने कॉंग्रेस से करा था कि अगर उसने संघर्ष का उनका प्रस्ताब स्विकार नहीं किया तो उने कॉंग्रेस को छोड़ देंगे तथा देश के बादू से कॉंग्रेस से भी बड़ा आंदोरन खड़ा कर देंगे बड़ा कंग्रेस कार समिती की बड़ा बैठक 14 जुलाई 1902 ने ब्यारिश को हुई उसने गांधी जी के संघर्ष के पस्ताब को स्विक्रिती दे दी था आठ अगस्त को आखिल भारतिये कंग्रेस समिती के बंबाई अधिवेशन में भारत छोरो अंदोरन का अनमोधन कर दिय गया इस समय कंग्रेस के अध्याक से अभुष क्राम आजाती है को सब्सक्राइब के दोरां प्रिशावर के पास एक गाउं है इस गाउंका नाम है उत्तम नजाई इसके अब दूट गफार खान के ने त्वित कि करण सीमांत गांधि यानि की फरांटियर गांधि कर भी कर रहे गया कर जाते हैं तो फ्रांटियर गांधि या सीमांत गांदी किनको का जाता है खान अब्दुल गफार खान को मालव जी तरता कुछ पंजबी नेटाओं ने की थी नेश्ट कुरिष्टर नामबर नाइन कुर्ष्टर करया कि भारतिय रहूट कंग्रेश के अस्थापना की गई थी कंग्रेश के अस्थापना की गई थी 1850 में एक अवकास प्राफ्ट अंग्रेज आईसीएस अधिकारी यानि कि एक रिटार्ड सिविल सर्वेंट चुथे यह थे इसके सहयोग से बहुतर राजनेती कारकरताओं ने बुंबई में दिसंबर 1880 में भारतिय राष्टिय कॉंग्रेज के निव रखी नेक्स्ट कुर्चन है क्रुचन 10 में को नरम पन्तियों यानि क्सक्रिट में नहीं थे इसमें बाल गंगाधर जोहां नरम पन्ति में नहीं थे यह गरम पन्त के नेताथा बाकि गुपाल किष्ण गुखले आरसिदतो直接 नरम पंति थे तीड़क, राजपत और विपिन चंदपाल प्रसिद उगरवादी और राष्टवादी नेता थे ये उदरवादी दल के पुरानी पिधी के नरम निती के बिरोधी थे तीड़क पहले बेक्थी थे जिसने स्वराज की मांग अस्पस्टू से की सर बेलेंटाइन सिरोल ने उन्हें भारत में असांती का जन्मदाता कहा था किसको बालगंगाधर तीलक को किसने कहा था सर बेलेंटाइन सिरोल ने कहा कि ये भारत में असांती का जन्मदाता है कौन बालगंगाधर तीलक नेक्स्ट कुस्चन है कुस्चन नंबर 11 कुस्चन नंबर 11 कह रहा है कि भारती राष्टी ये आंदुलन गरम पंथियों के प्रोहाब दिन आया यानि गरम पंथि के अंदर में भारती राष्टी ये अंदुलन कब आया तो ये आया 1906 के बाद भार्ती राष्टी कंग्रेस में गरंपन्थियों के दर 1905 से 1929 तक रहा 1905 के बंग-भंग के बास्वदेशी तता भविस्कार आंधूरन में गरंपन्थियों के प्रमुक्षी पुम का रही ठीक है मित्रों तो राष्टिये आंदूरों में गरम पन्थियों के प्रहाब दिन का बाया उनिशो चो के बाद नेक्स्ट्कूर्चन है कूर्चन नमबर 1212 भारतीय राष्टिये सेना इंडिया निशनल आर्मी के स्ठापना की सब्स हुएथी तो यह हुए थी 1912 में कैप्टेन मोहन सिन ने एक सिप्तंबर 1922 को आजाद हिंजबोच इंडिया निशनल आर्मी का गठन किया स्वास्चन्द बोस्ट ने इसकी कमान दू जुलाई 1922 को संभाली ठीक है मित्रों कुश्चन नमबर 13 भार्ती राष्टी कॉंग्रेश के संस्थापक थे तो इसके संस्थापक एक और सहनिक सेवक थे एक अवकास प्राप्त अंग्रेश आइसी एस अफसर एविहुम के सयोक्स दिसमबर अठाश सो पचासी में भार्ती राष्टी कॉंग्रेश के स्थापना है नेक्स्ट कुश्चन है कुश्चन नमबर 14 कुश्चन नमबर 14 कराय कि भगात सिंग सुकद्य वो राजगुरु को फासी दी गई तो इनको फासी दी ग कराय कि लंदन में जेनर्ण डाल को किसने गोली मारी ये मारी उद्हम सिंग ने इसका एंसर डी होगा उद्हम सिंग गदर आंधुरं के एक कार करता थे जारिया बाला नाग बाग नर्शाहार के बदाल देने के लिए उन्होंने जेनर्ण डैन की हाथ्या बिटेन में करती एक नेक्स्ट कुष्चन कुस्ट नमबर 16 कुस्ट्र कह रहाई कि स्वराज पाटी के गठन डौर्ट की असफ़ता के बाद हुआ ये असष्योग आंधुरं के असफ़ता के बाद हुआ आसायोग आंधुरं में गांधी जी ने एक वर्ष में स्वराज के नाराथ दिया थम अन्दोनार की असफद्दा के बाद कॉंसिल में परवेश के मुदे पर और परिवर्थनवादी गुट गया अधिवेशन 1922 के बाद कॉंग्रेस से अलग हो गया मुतिरानेर्व और सियारदास के नेतित में स्वराज का पाटी का गटन्थ है यह मार्च 1923 में किया गया ठीक है मित्रों नेक्स्ट कुष्चन है आई एने की अस्थापना हुई तो इसकी अस्थापना हुई सिंगाफूर में मलाया सिंगाफूर में कैप्टन मोहन सिंग के द्वारा एक सेप्टेमबर 1922 को आजाद हिंद पौद यानि इंडियन नेशनल आर्मी की पहली डिवीजन का गठन 16,300 सेन को कुड़े कर किया गया ठीक है मित्रों नेक्स्ट कुष्चन कुष्चन नमबर 18 आखिल भारतिये खिलापत समयलन जो की 1929 में हुए इसका अध्यक्ष किसे चुना गया तो इसका अध्यक्ष चुना गया तमहात्मा गांधी को तुर्की के खलीपा के प्रीटरों तो इसका अंसर एह होगा कि नेक्स्ट कुष्चन है कुष्चन नमबर 19 व्र, 9 कह रहा है कि 1908 में बाट गंगादर को तिलक कितने वरस की हुए तिलक को जेल जो होई तो वह कितने वरस की तो यह होई चौ़वरस की और वह 14 में रिया होए थे उस 14 में तो 1907 सब में सूरत अधिवेशन में उग्रवादी गुट को कंग्रेश से बाहर निकाल देने के बाद उग्रवादी अंदुलन कमजोर पड़ गया किसलिए कमजोर पड़ गया क्योंकि 1960 में तिलग को छो बर्सों की जेल हो गई लाला लाजबत रहे देश से निर्वासित हो गया तथा अर्भिंद भुष्ट ने सकीठीय राजनीती से सन्यास्त ले लिया इसलिए कुछ बर्सों के लिए जो है उग्रवादी अंदुलन कमजोर पड़ गया नेक्स्ट कुष्टन है कुष्टन नंबर 20 कुष्टन नंबर 20 कह रहा है कि अधिक्तर नरम पंथी नेता थे क्या थे अधिक्तम नरम पंथी नेता जो है सहरी छेत्रों से थे नगरामीन छेत्रों से अधिक्तम जो है नरम पंथी नेता सहरी छेत्रों से थे 1885 में कंग्रेस की अस्थापना और गांधी जी के आगमन के बीच के काल में राष्टी अंदुलन मुखे तोर पर एक सहरी अंदुलन ही रहा कब तक 1885 से लेके 1915 तक इसमें सहरी लोगों नहीं भाग लिया और भारत की ग्रामीन जनता की इसमें कोई हिसेदारी नहीं थी कब तक जब तक गांधी जी राष्टी आंदुलन में ना आ गए जब गांधी जी के राष्टी में आंदुलन में आने के बाद ग्रामीन जनता की भागदारी पढ़ने लगी नेक्स्ट कुश्चन है कुश्चन नमबर 21 कुश्चन कह रहा है कि रामभिला सिंग परवर्ड लग के एक शक्रीय सदस्ति प्रिय के उलाएं तो यह थे मोंगेर के नेक्स्ट कुश्चन है कुश्चन नमबर 22 कि फ्रीध्विरा के लिखा को है इसके लिखा कन्भाद थो इस प्रीध्वीरा राषो कि रामभा चन्दवर्डाई ना की थी जो प्रीध्विरा चौहां त प्रित्य का सामन्त था या राज कपी था इसे हिंदी का प्रत्व महाकाद कहा जाता है किसको प्रित्वी राज राशो को नेक्स्ट कुश्चन है कुश्चन नमबर 23 कुश्चन कह रहा है कि विजयनगर के साथ किस्देव राय ने गुलकुंडा का यूद किस राजा के साथ लगा था तो ये राजा लगा था यूद कुली कुतूबसा के साथ बिजयनगर के सांसा कुछ किलो को हत्या लिया कुछ किलो को भेज कर गोलकुंडा को बुरी तरह माने किलो कुछ को जीता तो इसके लेखक भास है भास संस्कृत के जो है ये प्रतमनाटक कार है कौन भास और इनकी तीरह प्रसीध रचना है जिन में प्रसीध है स्वप्न भासदता प्रतिग्या योगधारयम दरिद्र चारुदत बाल चरित उड़ुभंग दूद घटुक चक माध्यम व्योग इनक तब्भास का अरी संस्कीत के प्रतमनाटक कार है और सपन वास्ताता के लिए खक भी यही है इसके अलाबा अन्य अन्य भी इनकी प्रसीध कृतियां है नेक्स्ट कुष्चन है और इस वीडियो का आखरी कुष्चन है कि राजा खार्विल का नाम जुड़ा है तो राजा ख पूरी जिले में इस्थित उदायगिरी खंडगिरी की पहारियों में हाथी गुपाले की खोज 1825 में अश्टरलिंग ने की थी कनिंगम और भगवान लाल इंदर द्वारा इसका सुध पाठ प्रस्तूत करने पर पता चला कि यह कलिंग राज खार्विल की प्रसस्ति प्रस चीज कुश्चन समाप्त हुआ निनते हाग लें वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुभू